कक्षा सात्वी विशय हिंदी आज हम नया पढ़ेंगे विद्यार्थी मित्रों दर्ती की सान जो हमारा कावय है दर्ती की सान तो दर्ती की सान जो कावय है उसके लेखक कौन है पंडित भरत व्यास जो हमारे लेखक है तो दर्ती की जो शान आपकी जो कावय है उसमें क्या ब बताया गया है कि मनुश्य कौन है कवी ने मनुश्य को क्या बताया है सबसे बड़ा बुद्धी मान बताया गया है कवी ने मनुश्य को बहुत बुद्धी दी है कठोल परिश्रम करके वो अपन क्या कर सकता है जोल, स्थाल, आकार, आकाश में कई भी उबलब दिया हो तो उसको क्या कर सकता है अपनी जो मंजिल है, मनुश्य की वो मंजिल में सफल हो सकता है तो धर्ती की जो शान है उसमें जो आपको ये चित्रत दिये गए है तो उसमें से हमको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है तो विद्याती मिद्रों पहले हम क्या पड़े करेंगे इसका साराज समझेंगे बाद में हम कावय को पड़ेंगे और उसका कुषाती ट्रांस्लेट भी करेंगी पहले समझो के धर्टी की सान जो कावय है उसमें क्या बताया गया है धर्टी की जो सान कावय है धर्टी की शान यानिके गोरल यानि लेके धर्टी नूं गोर छो तमारी मुठियों मां तोहां बन छे ता तोहां ने वर्ष करवाने ताकाद पंकोर्णामा होल चे लगå के चेके nostum के माडलों चोदा पूलटे गाये चालली ऑक saràल्या फ़ल धाल पष्लयागते लगालोंunal कईगственक कालें तो भच्छी था खेलार्टे म्लाम चैता । जो तुकुस्से भराय ता क्रोदे भराय तो तारी आखो यो माथी आगवर्ण सावी सके छे तारी जाती मां कॉंचे महाकार रूपी शिव बेठा छे हे प्रुथवी ना पुद्र तारी पासे सुचे ही मालाई जी उन्नत मगज चे मस्तपक अने मगज आप्यू छे प्रुथवी तारी जी प्रुखकोडी छे एकेवी चे तिरषी करे तो तुः तारी शक्तेने ઋખી સકે અને તારી વાણી મસુ છે યુગનો લાલકાર છે લેકે તારો અવાજ એક્યવો છે સમગ્ર યુગનો અવાજ છ અને તું જે આવાવારી મુશ્કેલી છે બતી મુશ્કેલ્યો ને સુ કરે કરી સકે એમાંથી તું પાર ઉત્રી સકે તને પક્વાને સરસ મુત્યા પીછે તારી ગતી કોણા જેવી છે પવંં જેવી તારી ગતી છે તું પએલ의 સેત્ત્ત્ત્ત્ત્ત્ત્તથે છેત્ત્ત્ત્તે ગત્ત્ત્રાણ્ત્ત્તેયેથત્થથ uફી निकाल सकता है तो दिखो एक आदमी है खेती करने के लिए दो गाया हॉल बता खेती करने जा रहा है दो बैल लेकर खेदी करने के लिए जा रहा है सचत्र दिखाई दिया है बाद में उसमें पहाड है नदी है नदी के वहन है ये सब कुछ दिखाया गया है और उसमें दिखो एक आकाश में विमान बताया गया है विमान कौन चलाता है आदमी ही चलाता है और तो कोई दूसरा आता नहीं है चलाने के लिए तो भगवार ने हमें क्या दिया है मगज ऐसा दिया है कि हम विमान लेकर ठेक आकाश में उड़ सकते हैं विमान से हम जहां जाना है जाता है ना हम विदेश में विमान से बैठ कर ही जाते हैं और विमान चलाने वाला आदमी ही होता है और तो कोई दूसरा होता नहीं है तो वो भी विमान बनाने की और विमान चलाने की शक्ति भी किस ने दी है मगज में बगवान ने दी है इसलिए बोला है कि मनुश्य कैसा है बड़ा महान है और मनुश्य की बुद्धी भी कैसी है ब बगवान ने बहुत अच्छी मनुष्य को बुत्ती दी है और यह कविता से यह समझाया गया है कि कोई भी कार्य और संभव नहीं है मनुष्य जो चाहे वो करशकता है और मनुष्य की महंता का प्रमाठ दिया गया है तो हम अब आगे पड़ेगे चलो ध्यान से सुनना और जो कॉपलेट पे करना तो चलो ध्यान से सुनो अपनी पाठ्य पुस्तप धर्ती की सान तू भारत की संतान आपको पदा चला ना धर्ती की सान यानि के धर्ती नू गोरव धर्ती की सान तू भारत की संतान तेरी मुठ्यों में बंद तु फान है मनुष्य तू बड़ा माहान ह धर्ती किसा अने लेके सुछे तु धर्ती गोराव अने भारत मातानी संतान छे तारी मुठ्यों माई लेके तारा हाथ मां सुछे के तारी जे मुठ्यों छे एमा बदू तोफान क्यों छे बंद छे तो तारा मां तोफान ने वर्षमा करवानी ताकाट छे एलेके छे कि हे मनुष्य तू क्यों छे बहु महान छे तू खुब महान छे तू जो चाहे परवत पहाड को फोड दे तू जो चाहे नदी के मुख कोबी मोड दे एले कि जो मनुष्य तू इच्छे ने तो पर्वतो अने पहाडों छे ने सु करेतू तूडी नाखे। बरबर आपने घणी जग्याए पर्वतने पहाडों तोड़ता जोयला होचे। त्यांथी रस्तो करीने घणी बिदी आगर ताम करता होचे। वह तो तमे बदा जोवगे पाणी नी अंदर उपडर ब्रीज बनाई ने रस्ता बनाए बनावे चे। पाणी नी अंदर ब्रीज बनावे अनो ब्रीज उपड़ी पची रस्तो काणे। यह बुद्धिकोने चे मनुष्यनी चेने। तो शुके छे के तू जो चाहे नदियों के मूखको वी मोड दें। તो સું કએ છે કે તા તારા માએ ટિવદીતાકા ચે ને અને તું ઇછે નદીનો નો જે પ્રવા જે ને જે દિશા માય तु तारामा एटली बदी ताखा छेने अनो तु इच्छेने तो आच ए नदी नो जी प्रवा जे नदी नो जे दिशामा नो प्रवा अउतो है पाणी नो वहें एने पन तू धारे तू तू बदली दे छे तू जो चाहे माटी से अम्रूत निचो दे एले के सू केचे के जो तू इच्छे तो के माटी माधी अम्रूत पन काडी शके छे जो खेडू तो सरस सारी खेती करे तो अंदर थी आपने पाक पन केऊ मले सारो मले ने खेती जमीन सा परन्त जो जमिन सारी होत पाक क्यों माले सरस माले लेकर हैं अम्रूत जेवापक माले लेकर कैछे के तुँ जेए धारें ये करी शके छे कैछे तो ने तो भगवाने धर्दी ने तो सुगर्वी चे आकास साथे जोड़ी दिती छे तु जो चाहे धर्दी को अंबर से जोड़ दे लेके तु विछे ने तो धर्दी ने आकास साथे पान जोड़ी देजे अमर तेरे प्राण मिला तुझको वर्दान तेरी आत्मा में स्वयम भगवान है तु आने तो सुघर्यवाने अमर तही शक्ये अमर ती आनुवर दान प्युआ आने तारी आत्मा मां कोण छे स्वयम भगवान शें आपड़े कहेशे ना आत्मा सो परमात्मा गणी वर आपड़ी आत्मा कहती हुए ना ए साचुज कहती हुए गणी वकद आपने मन्थियम मगज बीजु कहतु हुए न मन बीजु कहतु हुए पर आत्मा चे कहेश तो के साचु कहता क्या आत्मा सो परमात्मा एले के तारी आत अमानी अंदर कोण वसेलू छे तारी आत्मामा बगवान वसेला छे। चलो जे बेफरिथी फकरावपन ना समझायता इना ये बेफरिथी समझाविदू त्यान राख जो पैक धर्ती की सान तू भारत की संतान ये लेके छे के तू धर्ती नू गोरवँ छे तू भारत मातानी संतान छे तेरी मुठियों में बंद तुफान है, मनुष्य तु बड़ा महान है, लेके तारी मुठियों मां बंद तुफानने वश्मा करवानी ताकाच्छे, अने मनुष्य तु क्यों चे बहु महान छे, तु चाहे परवत पहाड को फोड दे, तु जो चाहे नदियो के मुख को भी म तू जो जाहे माटी से अम्रूत निचोड दे। तू जो जाहे माटी से अम्रूत निचोड दे। तब तक क्या करोगे जो भी समझाया गया है। घर पे दो तीम बार पढ़ना, समझना ये कावया है। मैं परिक्सा में इसको भी कावया पूर्ती के रूप में भी पूछे सकती हूँ। तो घर पे ये तयार कर देना। और चोबी आगे का होमवर्ग बाकी हो, चोबी कुछ तो सब अपनी नोट बूप में कंप्लेट कर देना। आज का होमवर्ग क्या है, ये दोनों मैंने सिखाए, वो दोनों आपको घर पे तयार करना है। पहले एक दो बात यान से सुन लेना, और बाद में आप उसका हिंदी और कुछ राती दोनों घर पे कंप्लेट तयार करना। करोगे ना, घर पे तयार, घर पे बहुत ठंडी है अभी तो घर पे तयार लखना अपना और घर पे तयारी करना। सब होम, वो सबजेक्ट का आपको घर पे तयार करना है। तो आज मेरा ये होमवर्ग है, तो आप घर पे कंप्लेट करना। ना तैयर करना घर पे बात में जो लेक्टर आएगा ना दूसके आगे का मैं आपको समझा दोगी तब तक धिंक्यू